इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर करके और आपके रक्त में अच्छे कॉलेस्ट्रॉल यानि की HDL की मात्रा को बढ़ा कर काम करता है। कॉलेस्ट्रॉल का उच्छस तर आपकी रक्त वाहिकाओं को संकीर्ण यानि की एथेरोस्क्लेरोसिस कर सकता है। कॉलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होने से हिरदे रोग और स्ट्रोक की संभावना कम हो जाती है और आपको लंबे समय तक स्वस्थ रहने में मदद मिलती है इसके अलावा इसमें एक ब्लड थिन एस्पिरिन भी होता है जो रक्त के ठककों को बनने से रोकता है और मौजूदा लोगों को आकार में बड़ा होने से भी रोकता है इस दवा की प्रभावशीलता को अधिक्तम करने के लिए इसे नियमित रूप से लें और उचित जीवनशेली में बदलाव करें यानि की जैसे स्वस्थ भोजन करना और सक्रियर रहना अच्छा महसूस होने पर भी इसे लेते रहें इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें Macta ASP 75 कैपसूल को भोजन के साथ लेना बहतर होता है Macta ASP 75 कैपसूल दो दवाओं का एक मिश्रन है टॉवस्टेटिन और एस्पिरिन जो दिल के दोरे और स्ट्रोक से बचाता है Atorvastatin एक लिपिट कम करने वाली दवा है जो शरीर में कॉलेस्ट्रॉल बनाने के लिए आवश्यक एंजाइम को अवरूत करती है यह खराब कॉलेस्ट्रॉल यानि की LDL Triglycerides को कम करता है और अच्छा कॉलेस्ट्रॉल यानि की HDL बढ़ाता है इस पर इन एक गैर स्टेरायल विरोधी भरकाव दवा यानि की NSID है जिसमें anti-platelet क्रिया होती है यह platelets को आपस में चिपकने से रोकता है और हानिकारक रक्त के ठक्कों के निर्मान को कम करता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन अल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद